हम कुछ करना चाहते हैं तरक्षी करना चाहते हैं कुछ बनना चाहते हैं लेकिन रह रहे के आपके मन में खयाल आता है कि सभी रास्ते बंद हैं पैसा नहीं है साधन नहीं है कोई सपोर्ट नहीं है क्या करूं मैं कैसे काम करूं येस, सभी रास्ते खुल जाएंगे अगर आप वास्तू की सपोर्ट लेंगे क्योंकि वास्तू अपने आप में एक बहुत ही बड़ा वेहिकल है आपके लिए जिससे आप सक्सेस को एचीव कर सकते हैं सभी रास्ते खुल जाएंगे इसके लिए मैं कुछ खास टिप्स आपको देने वाला हूँ दाहिनावर्ती शंक लेना है आपने भगवान विश्नु के हाथ में जो शंक होता है उनके दाहिने हाथ में जो शंक होता है उसे दाहिनावर्ती शंक कहते हैं इस दाहिनावर्ती शंक के अंदर जल भरना है आपने, जल भरके आपने रात भर नौर्थीस्ट में रख देना है और सुभे इस जल से पूरे घर में या आपके आफिस में चीटे देने हैं, स्टार्ट करना है मेंडोर से, मेंडोर के बाहर से और मन में भगवान शिव का ध्यान करना है, और कहना है कि जितनी भी नेगेटिव एनरजी है, आपकी सक्सेस की रहा में, आपकी सक्सेस रोड में, वो सब दूर हो जाए, धुल जाए और clockwise पूरे घर में थोड़ा थोड़ा पानी का छिड़काव करना है, ऐसा daily करेंगे, तो आपके लिए कभी भी कोई भी रास्ता बंद नहीं होगा दूसरा उपाए, बहुत ही अच्छा है, आप करके देखे, मा लक्षमी बहुत प्रसन्न हो जाएंगी और बहुत ही ज्यादा मान, सम्मान आपके जीवन में आने लगेगा जी, दो लक्षमी कोडी लेनी हैं आपने, लक्षमी कोडी बहुत रेर होती है, बहुत ही सुन्दर होती है, इन दो लक्षमी कोडी को आपने केसर से रंग देना है, किसी भी Thursday वाले दिन या Friday वाले दिन, बहुत ही अच्छे मन से, उस समय आपको depression नहीं होना चाहिए, मन में खुशी, मन में उमंग और बहुत जादा उत्सा होना चाहिए, समझे कि आप जीवन को रंगीन बनाना चाहते हैं, खुशियां लाना चाहते हैं, कोडी हाथ में रखिए, सीधे हाथ की, इस उंगली से केसर लगाईए, बहुत ही अच्छे मलमल के कपड़े में उसे लपेट कि कहां रखना है, उत्तरपूर्व की दिशा में आपको रखना है, संभाल के रखना है, अब आप पूछें कि टेबल पे रखना है, कहीं रखना है, कहीं रख दीजिए, नजर नहीं आना चाहिए, लेकिन आपको पता होना चाहिए, कि ये लक्षमी कोडी का जोड़ा कहां पड़ा हुआ है आपके मन में विज्यूलाइजेशन होना चाहिए तीसरा उपाय बता रहा हूँ आपको कभी-कभी हमें लगता है कि हमें जीवन में पैसा तो मिल रहा है लेकिन सम्मान बिलकुल भी नहीं मिला अगर सम्मान मिलता तो हम कितना और अच्छा करते हैं सम्मान यानि कि रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा जरूरी है इस्ट डिरेक्शन के लिए इतना सुन्दर उपाय मैं आपको बता रहा हूँ आपके घर की रसोई से यह उपाय बड़े आराम से हो जाएगा रसोई घर में जाएए साबुत लाल मिर्च डंडी वाली लेनी है पांच लाल मिर्चे आपको ले करके किसी भी मलमल के कपड़े में लपीटनी है और इस्ट की विंडो पे इसे बांध देना है आपने यूँ तो आपको लगेगा कि जो यह मिर्चों का उपाय है यह नजर दोश दूर करने के लिए पुराने समय में बड़े बुड़े करते थे लेकिन मिर्चों से हम यहाँ पे अपनी रिस्पेक्ट और अपने नेम एन फेम को ओपन कर रहे हैं इस दिशा को एनहेंस कर रहे हैं यह एक ऐसा मसाला है जो इस्ट की दिशा को एनहेंस करेगा बहुत आराम से रखना है मिर्चे तूटनी नहीं चाहिए ब्रेक नहीं होनी चाहिए साबुत मिर्च होनी चाहिए ऐसा करने से रिस्पेक्ट नेम एन फेम पैसे के साथ साथ आपको मिलेगा करके देखिए आपको बहुत ही जल्दी एहसास होगा कि लाइव वास्तु के ये छोटे-छोटे उपाए आपको बहुत फायदा करते हैं और आपका साथ देते हैं ओम नमाश्यवाए